नमस्कार। आज जो कविता मैं आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करने जा रही हूँ वो मैं उन लोगों को समर्पित करना चाहती हूँ जिन्होंने अपनों को खोया है। किसी का हमेशा के लिए किसी ऐसी जगह पे चले जाना जहाँ से कभी भी लौट के नहीं आया जा सके, ये इतनी पीड़ा, इतना दंश, इतनी तकलीफ़ देता है जिसे सिवाय बर्दाश्त करने के और कोई उपाय नहीं होता। पर फिर भी हम हौसला नहीं हारते, फिर भी हम जीना नहीं छोड़ते। तो डॉक्टर Harivansh Rai Bachchan जी ने जो ये कविता लिखी, Jo beet gayi so baat gayi, उन्होंने भी ये कविता उस समय लिखी थी जब उनकी प्रथम पत्नी का देहावसान हो गया था, क्योंकि मरने वालों के साथ मरा नहीं जा सकता। इसीलिए हमें अपने आसपास की प्रकृति को देखकर जीने का हौसला सीखना होगा, जीना होगा। व्यापक अर्थ में यदि देखें तो अनित्यता ही जीवन का सार है। जो इस सार को जितनी जल्दी समझ लेगा उसे उतने ही कम दुख और तकलीफ़ का सामना करना पड़ेगा। वो कहते हैं ना कि क्षितिजल पावक गगन समीरा, पंच तत्व यह अधम शरीरा, कि ये शरीर पंच तत्वों से बना है और पंच तत्व में ही विलीन हो जाना है। इस महामारी में इस महामारी में हम सभी ने अपने परिजनों को, अपने आत्मीय जनों को खोया है और ये एक ऐसा दुख है जो जीवन पर्यंत नहीं समाप्त होने वाला। प्रस्तुत है कविता Jo beet gayi so baat gayi. रचयिता है डॉक्टर Harivansh Rai Bachchan. जीवन में एक सितारा था, जीवन में एक सितारा था, माना वह बेहद प्यारा था। जीवन में एक सितारा था, माना वह बेहद प्यारा था, वह डूब गया तो डूब गया, वह डूब गया तो डूब गया, अंबर के आनन को देखो, कितने इसके तारे टूटे, कितने इसके तारे टूटे, कितने इसके प्यारे छूटे, कितने इसके तारे टूटे, कितने इसके प्यारे छूटे, जो छूट गए फिर कहाँ मिले, जो छूट गए फिर कहाँ मिले, पर बोलो टूटे तारों पर कब अंबर शोर मचाता है, Jo beet gayi so baat gayi.
जीवन में वह था एक कुसुम, जीवन में वह था एक कुसुम, थे जिस पर नित्य न्योछावर तुम। जीवन में वह था एक कुसुम, थे जिस पर नित्य न्योछावर तुम। वह सूख गया तो सूख गया, वह सूख गया तो सूख गया। मधुवन की छाती को देखो, सूखी इसकी कितनी कलियां, मुरझाई कितनी वल्लरियां। सूखी इसकी कितनी कलियां, मुरझाई कितनी वल्लरियां। जो सूख गई फिर कहाँ खिली, जो सूख गई फिर कहाँ खिली। पर बोलो सूखे फूलों पर कब मधुवन शोर मचाता है, Jo beet gayi so baat gayi. जीवन में मधु का प्याला था, जीवन में मधु का प्याला था, तुमने तन मन दे डाला था। वह टूट गया तो टूट गया, वह टूट गया तो टूट गया। मदिरालय का आंगन देखो, कितने प्याले हिल जाते हैं, कितने प्याले हिल जाते हैं, गिर मिट्टी में मिल जाते हैं। कितने प्याले हिल जाते हैं, गिर मिट्टी में मिल जाते हैं। जो गिरते हैं कब उठते हैं, पर बोलो टूटे प्यालों पर कब मदिरालय पछताता है, Jo beet gayi so baat gayi. मृदु मिट्टी के हैं बने हुए, मृदु मिट्टी के हैं बने हुए, मधुघट फूटा ही करते हैं। मृदु मिट्टी के हैं बने हुए, मधुघट फूटा ही करते हैं। लघु जीवन लेकर आए हैं, प्याले टूटा ही करते हैं। जीवन का सार छिपा हुआ है इन पंक्तियों में कि खुद मधु मृदु मिट्टी के हैं बने हुए, मधुघट फूटा ही करते हैं, लघु जीवन लेकर आए हैं, प्याले टूटा ही करते हैं। फिर भी मदिरालय के अंदर, फिर भी मदिरालय के अंदर मधु के घट हैं, मधु प्याले हैं, जो मादकता के मारे हैं वो मधु लूटा ही करते हैं। फिर भी मदिरालय के अंदर मधु के घट हैं, मधु प्याले हैं, जो मादकता के मारे हैं वो मधु लूटा ही करते हैं। वो कच्चा पीने वाला है, वो कच्चा पीने वाला है जिसकी ममता घट प्यालों पर, वो कच्चा पीने वाला है जिसकी ममता घट प्यालों पर, जो सच्चे मधु से जला हुआ कब रोता है चिल्लाता है, Jo beet gayi so baat gayi. और अंत में मैं ये कहना चाहूँगी कि जो हमारे बीच से हमेशा के लिए जा चुके हैं, वो भले ही अपने स्थूल शरीर में हमारे साथ ना हो, पर वो अपने सूक्ष्म शरीर में हमेशा हमारे साथ विद्यमान होते हैं। जैसा कि हमारे शास्त्रों में भी कहा गया है कि आत्मा अजर अमर है, इसे कोई नहीं मार सकता, इसे कोई नहीं काट सकता। नैनम छिदन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावकः, नैनम छिदन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावकः, न चैनम क्लेद्यं तापो न शोषयति मारुतः।
शरीर अनित्य है, आत्मा नित्य है। शरीर क्षण भंगुर है, आत्मा अमर अजर है। शरीर का नाश होता है, आत्मा शाश्वत होती है। वासांसि जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृह्णाति नरोपराणि तथा शरीरानि विहाय जीर्णा नन्यानि संजाति नवानि देहि। विनम्र Shraddhanjali उन सबको जो अब हमारे बीच नहीं है।